नमस्कार and welcome you to Study IQ. मैं हूं प्रशांत धवन। Now recently आप सबको पता होगा एससीओ समिट होस्ट कर रहा है कजाकिस्तान देश। कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में जो वर्ल्ड लीडर्स हैं वो इकट्ठा हुए हैं और एससीओ में जैसे आप जानते हैं इंडिया, चाइना समेत Russia, Pakistan, Iran various countries members हैं और बाय डिफॉल्ट सिंस पाकिस्तान और रशिया दोनों मेंबर्स हैं इस ग्रुप के और व्लादिमीर पुतिन भी कजाकिस्तान चले गए, तो एक मीटिंग होनी ही थी शहबाज शरीफ और व्लादिमीर पुतिन के बीच में। नाउ ये मीटिंग अपने आप में बहुत ऑकवर्ड है। रशियन मीडिया ने खुद रिपोर्ट किया है कि पूरी मीटिंग बहुत अजीब सी थी और आखिर में पाकिस्तान ने एक ऐसा प्रस्ताव दे दिया जिसको देखकर रशियंस भी काफ़ी हद तक शॉक थे कि 2024 में पाकिस्तान इस टाइप का प्रस्ताव कैसे दे सकता है। ना सबसे पहले तो रशियन मीडिया ही, अगेन ये मैं कुछ नहीं कह रहा यहाँ पे, रशियन मीडिया ही किस तरीके से इस मीटिंग के बारे में बात कर रहा है ये मैं आपको दिखाता हूँ। ना यहाँ पे आप देख पाओगे ट्वीट है स्पुतनिक की। स्पुतनिक रशियन गवर्नमेंट का एक सरकारी न्यूज आउटलेट है। लिटरली रशियन गवर्नमेंट इसको फंड करती है। जिस तरीके से आप कह सकते हैं अल जजीरा को रन करता है कतर, वैसा ही स्पुतनिक है रशिया का। ना इन्होंने ट्वीट करी है कि देखिए मीटिंग बहुत ज़रा ऑकवर्ड थी। पहले तो सबको ये दिखा कि शहबाज शरीफ की जो कुर्सी है ना, इस पे मॉडिफिकेशन हो रखी थी एक्स्ट्रा कंफर्ट के लिए। ये हमेशा अजीब लगता है जब दो वर्ल्ड लीडर्स मिलते हैं और दूसरे वर्ल्ड लीडर को कोई बड़ी प्रॉब्लम ना हो। I mean ऐसा नहीं है कि शहबाज शरीफ व्हील चेयर पे है या फिर कुछ और इनको बहुत बड़ा इशू है, इनके लिए अलग से कुर्सी पे मॉडिफिकेशन करना ये बहुत अजीब लग रहा था कि इनको अलग से कुशन चाहिए बैठने के लिए। एक तो ये बहुत ज़्यादा अजीब बात थी। दूसरी बात ये आप नोट करोगे कि जब ये दोनों इकट्ठा खड़े थे, व्लादिमीर पुतिन हाथ मिलाने को तैयार थे, मगर अचानक से शहबाज शरीफ की नजर जाती है रशिया के विदेश मंत्री की तरफ और उनकी तरफ ये चलना स्टार्ट कर देते हैं। पुतिन अपना हाथ पीछे रख लेते हैं और कहते हैं ठीक है अभी पहले मिल लो, उसके बाद आप मुझसे हाथ मिला लेना। ये काफी जरा ऑकवर्ड था। अगेन ये मैं नहीं कह रहा, ये रशियन मीडिया खुद रिपोर्ट कर रहा है। नाउ असली फनी चीज ये नहीं है, इसके बाद पाकिस्तान की तरफ से जो ऑफर गया रशिया को, this was the funniest. अब देखिए पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर और रशियन प्रेसिडेंट जब आपस में बात कर रहे थे तो एनर्जी सप्लाईज का इशू बार बार उठा। आप जैसे जानते हैं कि रशिया ने कच्चा तेल भी एक्सपोर्ट किया है पाकिस्तान को, हालांकि वो इंडिया के रास्ते गया था। उसके अलावा रशिया नेचुरल गैस भी एक्सपोर्ट करना चाहता है पाकिस्तान को और ज़्यादा, तो इस बारे में बातचीत हो रही थी। ना ऑब्वियसली जब ये सब चीज़ें रशिया सेल करेगा पाकिस्तान को, पाकिस्तान को पेमेंट करनी होगी, that is very obvious. और जब बात आई पेमेंट की, और पेमेंट देखो ये काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी इशू है रशिया के लिए, क्योंकि रशिया डॉलर्स एक्सेप्ट नहीं कर रहा, ना ये लोग कर सकते हैं। तो पाकिस्तान पेमेंट करेगा कैसे? पाकिस्तान के पास एक एवरग्रीन ऑप्शन ये है कि अपनी करेंसी से चाइनीज रेनमिनबी या फिर युआन, जो इनकी करेंसी है चाइनीज युआन, ये परचेज करके रशिया को पेमेंट ये कर सकते हैं। ये हमेशा से ऑप्शन पाकिस्तान के पास खुली रही है। मगर पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, जो यहाँ पे इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो सब देखते हुए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने पुतिन के सामने ये कह दिया, सर एक काम करते हैं ना, आप युआन छोड़ो, आप करेंसी छोड़ो, रूबल, डॉलर सब छोड़ो, सीधा Barter ट्रेड करते हैं ना। Barter ट्रेड आपने अगर स्कूल में इकोनॉमिक्स पढ़ी हो तो बहुत ही एक बेसिक इकोनॉमिक्स का सिद्धांत है। करेंसीज को डेवलप करने से पहले जब ह्यूमन बींग्स आपस में ट्रेड करते थे तो Barter System के अंडर ही ट्रेड हुआ करता था। मतलब कि अगर किसी के पास बकरी है, किसी के पास गेहूं है, तो वो बकरी दे देगा, उसके बदले गेहूं मिल जाएगा। किसी के पास कुर्सी है, किसी के पास जूते हैं, तो वो आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं। कोई करेंसी थी नहीं तो Barter System के अंडर ट्रेड हुआ करता था। नाउ मुझे यहाँ पर एडमिट करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि Barter System Trade उसके बाद कभी हुआ नहीं। इंडिया ने भी यूएसएसआर के साथ एक जमाने में 1950s, 1960s के आसपास Barter ट्रेड किया है, जब हमारे देश की हालत बहुत ज़्यादा खराब हुआ करती थी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है कि 1970s में जो वेपन ट्रेड हुआ करता था भारत और यूएसएसआर के बीच में, वो Barter System के अंडर हुआ करता था। हमारे पास जो भी अनाज था, चावल था, गेहूं था, हम ये भेजते थे रशिया में और रशियंस बहुत ज़्यादा सस्ते दामों पर हथियार इंडिया को प्रोवाइड करते थे। ना इसलिए आप कह लो यूएसएसआर को लेकर ना इंडियंस के मन में आज भी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है और मेरे हिसाब से ये जायज़ भी है। हालांकि ये बात भूल मत जाना, यूएसएसआर टूट चुका है, अब जो रशियन फेडरेशन है ये एक ऑल टुगेदर डिफरेंट कंट्री है। ये Barter System नहीं करने वाला। ये जो दरिया दिली एक ज़माने में यूएसएसआर ने दिखाई थी वो बहुत रेयर थी, वो ज़माना बीत गया, वो कंट्री भी चला गया। रशियंस Barter System नहीं मानेंगे। और, और पाकिस्तान ने भी अपनी तरफ से काफ़ी गुहार लगाई कि देखिए रिन्यू करते हैं ना ट्रेड Barter System के अंडर, क्योंकि हमारे पास विदेशी मुद्रा भंडार इतना बचा नहीं है, जो भी बचा है उससे कंट्री को रन करना है। करेंसी भी जो हमारी है वो इतनी गिर चुकी है कि आपको हमारी करेंसी भी नहीं चाहिए होगी, क्योंकि पाकिस्तान की करेंसी की अभी अगर हम वैल्यूएशन देखें तो एक यूएस डॉलर के मुकाबले 278 है पाकिस्तानी रुपी की वैल्यू। Now एक टाइम पर ये 300 के आसपास पहुंच गए थे और मुझे यकीन है, अभी मैं पाकिस्तान में ये कहूँगा इनकी करेंसी में मुझे फुल फेथ है, ये ब्रायन लारा का रिकॉर्ड तोड़ेंगे, 400 ये एक बार को क्रॉस करेंगे, क्योंकि आईएमएफ का दबाव है कि अपनी करेंसी डिवैल्यू करो, इसकी वैल्यूएशन और गिरो ताकि तुम्हारे एक्सपोर्ट्स बढ़े। उसको लेकर पाकिस्तान रेजिस्टेंस दिखा रहा है, शायद इस साल ना माने अगले साल या 2026 में eventually I have firm faith. Babar Azam का पता नहीं, मगर पाकिस्तान की जो करेंसी है it will score 400। तो रशिया देखिए ऑब्वियसली पाकिस्तान की करेंसी नहीं लेना चाहेगा क्योंकि गिरावट के चांसेस बहुत बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा आप अगर देखो इंडियन रुपी भी जो इनको मिला था उसका भी इनको ज़रा पता नहीं था कि क्या करे। इवेंचुअली रशियंस ने इंडियन रुपी जो इनको मिला ट्रेड करके वो इंडियन इकोनॉमी में ही इन्वेस्ट कर दिया। पाकिस्तान के केस में इनके पास वो ऑप्शन भी नहीं है। और पर्सनली आप अगर मुझसे पूछे, मैं देख के हैरान हूँ कि वैसे भी रशिया पाकिस्तान का ट्रेड बहुत कम है, वन बिलियन डॉलर्स है बस। आप वन बिलियन डॉलर के ट्रेड के लिए भी कहते हो कि बस Barter System कर लो, तो ये मैं कहूँगा एक बहुत ज़्यादा स्केरी साइन प्रेजेंट करता है, बहुत ज़्यादा डरा देने वाली पिक्चर प्रेजेंट करता है पाकिस्तान की इकोनॉमी की। और हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों का एक सवाल ये भी हो कि पाकिस्तान के फॉरेक्स रिजर्व्स आज भी 9 बिलियन के आसपास तो है ही ना, तो इनको इतनी चिंता क्यों है? बस रिजर्व्स को कन्वर्ट कर लो युआन में, एक दो बिलियन को रशिया को पेमेंट कर देना, या वन बिलियन तो टोटल ट्रेड है ना, रशिया को जो पेमेंट करनी भी है वो भी 600-700 मिलियन के आसपास ही होगी। वेल देखो, यहाँ पे आपको ये भी ऑब्जर्व करना होगा, पाकिस्तान के विदेशी मुद्रा भंडार बिल्कुल 9 बिलियन के आसपास आपको दिख रहे हैं, मगर इसी महीने जुलाई में पाकिस्तान को 2.44 बिलियन डॉलर्स की पेमेंट करनी है एक्सटर्नल डेट में, कई इनके पुराने उधार हैं उसकी पेमेंट करनी है, तो इनका जो विदेशी मुद्रा भंडार है वापस साढ़े छः सात के आसपास पहुंच जाएगा, जो बहुत अनकंफर्टेबल होता है। तो इसलिए देखो, शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि अगर आप ये Barter System को लेकर मान जाते हैं तो इससे पाकिस्तान को भी काफ़ी फायदा होगा। तो अब देखना होगा वैसे कि रशिया क्या पाकिस्तान की इस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा या नहीं करेगा। पर्सनली व्लादिमीर पुतिन की शक्ल देख के और नवाल्नी की कवर देख के मुझे लगता नहीं है कि पुतिन एक बहुत ज़्यादा दरिया दिल टाइप के आदमी है और ये ऑफर रशिया एक्सेप्ट करेगा, बट देखना होगा। You never know, you never know, it it will be very interesting to see. और इससे रिलेटेड कुछ डेवलपमेंट्स होती है तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड video ले आऊंगा। और फाइनली यहाँ पे आप लोगों से एक सवाल पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में आरबीआई और आसियान कंट्रीज ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट साइन किया है क्रॉस बॉर्डर रिटेल पेमेंट्स को लेकर। आपको बताना है कि ये सब किस प्रोजेक्ट के अंडर आता है, इसको लेकर एक प्रॉपर प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है। बताइए इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? Project Nexus, project rupee, project sky या फिर प्रोजेक्ट फ्रीडम। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। मगर मैं आपको ये बता दूं, news में बहुत ज़रा था और किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन कल को आ सकता है। तो सही आंसर करिए कमेंट सेक्शन में, जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही आंसर क्या है।
अगर आप यूपीएससी।
यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास टाइम है, एक दो साल का आप कॉलेज स्टूडेंट हैं, आप रुक के आराम से प्रिपेयर करना चाहते हैं यूपीएससी एग्जाम के लिए, तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो आप स्टडी आईक्यू की जो ऐप है ये भी कर सकते हैं डाउनलोड और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे स्टडी आईक्यू के वेरियस कोर्सेज। स्टडी आईक्यू के प्लेटफॉर्म में स्टॉक मार्केट से लेकर UPSC, SSC, UPSC optional various courses available हैं, स्टेट पीसीएस कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे। और जो हमारा फ्लैगशिप कोर्स है UPSC P2I course, P2I इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक ये कोर्स आपकी हेल्प करेगा। इसे आप परचेज कर सकते हैं यहाँ पर कोड PG10 लगाकर। ना यहाँ पे आपको और भी बहुत सारे कोड्स दिख रहे होंगे, सिविल और वेरियस और कोड्स हैं। ना इन कोड्स को आप अगर यूज करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। अगर आप यूज करते हैं कोड PG10 तो आपको मिलेगा यहाँ पर maximum discount possible. So use the code PG10 and save money. By the way, इस कोर्स में आपको 30 महीने की वैलिडिटी मिलती है, तो मतलब कि पर मंथ आप हजार रुपए से भी कम पे कर रहे होंगे for your UPSC preparation. So use the code PG10 and save money. इसी नोट के साथ यह है video का अंत। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.